Hello dear students, how are you all? I think you are very fine at your home, and I Acharya Kuldeep Saxena once again welcome you in this online video organized by DPSVMIC BILARI. प्यारे बच्चों, आज मैं इस ऑनलाइन वीडियो में आपको Lesson-6, आपकी English Rainbow बुक जो कक्षा 8 में English Rainbow बुक है उसके लेसन नंबर 6 जिसका नाम है ऑसम असम को पढ़ाऊंगा। इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं कुछ पूछूंगा, जैसे कि हमारे देश का क्या नाम है बच्चों? What is the name of our country? I think your answer is India. And how many states are there in India? हमारे भारत देश में कितने राज्य हैं? Your answer is 28. हमारे राज्य कितने राज्य हैं? 28. And my next question is that what do you know about Assam state? आप असम स्टेट के बारे में क्या जानते हैं? I think, uh, your answer should be Dispur is the capital of Assam state. Dispur जो है वो असम स्टेट की राजधानी है। लेकिन more about, what do you know about more about Assam? आप असम के बारे में और अधिक क्या जानते हैं? I think you don't know, कि आपको शायद पता ना हो। तो इसलिए इस चैप्टर को पढ़ते हुए, इस चैप्टर का जो टेक्स्ट है उसका हिंदी मीनिंग समझते हुए हम बहुत कुछ जान सकते हैं। इस चैप्टर में असम स्टेट के बारे में बहुत सी रोचक जानकारियाँ दी जा रही हैं। आइए लेट्स स्टार्ट द वीडियो। इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप यहाँ देखते होंगे ये असम स्टेट, यहाँ एक पिक्चर में आप उस असम स्टेट की एक पिक्चर आपको दी जा रही है और बहुत सुंदर एक सीन आपको दिखाई दे रहा है जिसमें it is full of natural beauty. ये बहुत नेचुरल ब्यूटी से भरा हुआ है, प्राकृतिक सुंदरता इस राज्य में देखने को मिलती है। तो हम टेक्स्ट शुरू करेंगे। देखिएगा बच्चों, Assam is a state located in the north eastern part of India. तो असम जो है वो एक राज्य है located in the north eastern part of India, जो भारत के नॉर्थ ईस्ट पार्ट में या भाग में स्थित है। लोकेटेड का मतलब स्थित है। आगे देखेंगे, it is situated just below the eastern Himalayan foothills. तो इट इज सिचुएटेड, ये स्थित है just below the eastern Himalayan foothills, जो हमारी पूर्वी हिमालय की निचली पहाड़ियाँ हैं। ठीक है, पूर्वी हिमालय जो है भारत के नक्शे में, और उसकी निचली पहाड़ियों के ठीक नीचे स्थित है। ओके, असम। आगे देखिएगा, it is surrounded by the states of Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Nagaland, Tripura and Meghalaya. ये हमारे स्टेट्स हैं, यानी कि इट इज़ सराउंडेड, ये घिरा हुआ है बाय द स्टेट्स, राज्यों के द्वारा। कौन कौन से राज्य हैं आपके? अरुणाचल प्रदेश, ठीक, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा एंड मेघालय। तो अगर हम काउंटिंग करें इनकी, ये सभी स्टेट्स हमारे कितने हो जाते हैं? वन, ठीक है, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, ठीक है। और इसके बाद हमारा सिक्स स्टेट्स हमारे यहाँ हैं, अरुणाचल प्रदेश हो गया, Manipur, Mizoram, Nagaland, Tripura and Meghalaya, which together with Assam, और असम को भी मिलाकर, इसको ध्यान रखेंगे तो सिक्स तो यहाँ थे और असम स्टेट भी हमारा शामिल होता है। Are known as the seven sisters, इनको हम सेवन सिस्टर्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इन सेवन स्टेट्स को मिलाकर इनका एक नाम दिया गया है सेवन सिस्टर्स। तो ये हमारे सेवन स्टेट्स हैं, ठीक। आगे देखिए बेटा, Dispur is the capital of Assam. तो जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था कि दिसपुर क्या है, Dispur is the capital, Dispur Assam राज्य की राजधानी है। कैपिटल का हम अर्थ क्या लगाते हैं? राजधानी से। आगे और पढ़ेंगे, Assam is a land full of natural beauty. तो देखिएगा जो असम स्टेट है बेटा, असम जो है एक इज़ ए लैंड, लैंड क्या होता है? लैंड हमारा स्थल कहते हैं या स्पेसिफिक रीजन, कोई विशेष परिक्षेत्र या भूमि, वो क्या है? फुल ऑफ नेचुरल ब्यूटी, ये प्राकृतिक सुंदरता से परिपूर्ण है, भरा हुआ है, ठीक है। असम में हमें नेचुरल जो ब्यूटी है बहुत देखने को मिलती है। आगे देखिएगा, it has blue hills, dense forest with diverse flora and fauna. तो देखिएगा यहाँ पर जो है इट हैज़, ये असम स्टेट जो है, इट ये असम स्टेट के लिए आता है, इट हैज़ ब्लू हिल्स, यहाँ पर नीली नीली पहाड़ियाँ हैं, डेंस फॉरेस्ट घने, डेंस का अर्थ है घने, फॉरेस्ट क्या होते हैं? जंगल, घने वन हैं, घने जंगल हैं, with diverse flora and fauna, जो विभिन्न प्रकार की, डाइवर्स मानी विभिन्न प्रकार के फ्लोरा, फ्लोरा क्या होता है बेटा? एक फ्लोरा एक नाम दिया जाता है different types of species of plants. हमारे पौधों की जो विशेष प्रजातियां हैं, विभिन्न प्रकार की प्रजातियां हैं, उन सबको मिलाकर एक नाम देते हैं हम फ्लोरा। और ऐसे ही हम जो डिफरेंट स्पेशीज़ हैं हमारी किसकी, एनिमल्स की, उसे हम नाम देते हैं फौना। तो वहाँ पर यानी कि जो हमारे घने जंगल हैं, यहाँ पर विभिन्न प्रकार के हमें पौधे देखने को मिलेंगे, विभिन्न प्रकार की प्रजातियों वाले जानवर देखने को भी मिलेंगे।
बिग रिवर्स, यहाँ पर असम स्टेट में बड़ी बड़ी नदियाँ हैं, एंड फर्टाइल वैलीज, और बहुत उपजाऊ घाटियाँ हैं। वैलीज क्या होती हैं? घाटियाँ। Okay, Assam is the world's largest tea growing state in India. तो बेटा देखिएगा ध्यान से, असम जो है, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। Assam is the world's largest, Assam राज्य जो है वो विश्व का, संसार का सबसे बड़ा, लार्जेस्ट का अर्थ क्या लगाएंगे, सबसे बड़ा, और टी ग्रोइंग स्टेट है। टी मानी क्या होता है, चाय, और ग्रोइंग मानी उगाने वाला स्टेट है। इन इंडिया मानी भारत में, तो असम राज्य भारत में सबसे ज़्यादा चाय उगाने वाला राज्य है। आगे बढ़ेंगे, the great Brahmaputra river flows through Assam. तो जो ग्रेट मानी महान ब्रह्मपुत्र रिवर है, बड़ी या वृहद हमारी ब्रह्मपुत्र नदी है, वो फ्लोज थ्रू असम, वो असम से ही होकर बहती है, असम से होकर जाती है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, next para, agriculture is the main occupation here. Agriculture क्या होता है बेटा? एग्रीकल्चर कहते हैं टू ग्रो क्रॉप्स, फसलों को उगाना। ठीक है, तो एग्रीकल्चर हमारी खेती करना या किसानी जो कृषि करते हैं, ठीक है, तो कृषि इज़ the main occupation, वो मुख्य व्यवसाय है। ऑक्यूपेशन कहते हैं व्यवसाय, यहाँ पर हेयर मानी यहाँ, तो असम स्टेट का जो मुख्य व्यवसाय है, यहाँ अधिकतर लोग जो कार्य करते हैं वो खेती किसानी का करते हैं। Rice, fruits, jute, sugar cane, तो राइस चावल, फ्रूट्स फल, जूट हमारी ये पटसन कहलाता है, शुगर केन ये हमारा गन्ना कहलाता है, and tea are the chief agricultural produce of the state. ये हमारे मुख्य जो कृषि से संबंधित उत्पादित चीज़ें हैं इस राज्य की हैं। तो ये सभी चीज़ें अर्थात इस राज्य में बहुत उगाई जाती हैं। और पढ़ेंगे, the state also produces nearly half of the country's total output of tea. देखिए कितनी अच्छी बात है, द स्टेट आल्सो प्रोड्यूसेस, ये राज्य जो है वो उत्पादित करता है nearly half of the country's total output of tea, यानी कि हमारे पूरे देश में, सब पूरे देश में जो चाय का कुल उत्पादन होता है उस कुल उत्पादन का लगभग आधा उत्पादन इस राज्य में ही होता है। यानी कि स्टेट जो असम स्टेट है वो एक चाय का बहुत बड़ा उत्पादक देश है। The state is also rich in natural resources, तो ये जो स्टेट है हमारा असम स्टेट वो बहुत संपन्न है, रिच मानी संपन्न है, इन नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक संसाधनों में। तो प्राकृतिक संसाधन यहाँ जैसे बहुत से खनिज हैं, ठीक है, मिनरल्स हैं, यहाँ हमें भरपूर मात्रा में मिल जाते हैं। सच एज, जैसे कि दे रखा है, देखिए बेटा ऑयल है, ये हमारा ऑयल जो होता है पेट्रोलियम भी होता है, आप जानते हैं। गैस है जो नेचुरल गैस है आपकी सीएनजी, एलपीजी, ये भी आपकी गैस कहलाती हैं। कोल है, कोयला एंड लाइमस्टोन, ये हमारा चूना कहलाता है। तो एक तरह से ये रिसोर्सेज जितने ज़्यादा होंगे वह राज्य उतना ही सुखी संपन्न होता है, और असम में तो भरपूर मात्रा में ये सभी मिल जाते हैं। आगे देखेंगे the traditional craft like pottery and terracotta work. तो जो हमारे पारंपरिक हस्तकला है, क्राफ्ट क्या होती है, हस्तकला, ठीक है, जो पारंपरिक हस्तकला है लाइक पॉटरी। अब पॉटरी हमारा क्या होता है, मिट्टी से बर्तन बनाना है, कुम्हार देखे होंगे मिट्टी से बहुत से बर्तन बनाते हैं, वो पॉटरी कहलाती है। And terracotta work, terracotta work कहते हैं जो हम कपड़ों से संबंधित सिलाई कढ़ाई का काम करते हैं, ठीक है। ब्रास क्राफ्ट जो पीतल से संबंधित हमारे ब्रास वैसे पीतल धातु होती है और पीतल के बहुत से बर्तनों पर नक्काशी वगैरह करते हैं, ठीक है, हाथों से भी कुछ सुंदर सुंदर बर्तन बना लेते हैं या अन्य विभिन्न प्रकार की वस्तुएं, ज्वेलरी जो आभूषण होते हैं, मेकिंग आभूषण बनाना, बैम्बू क्राफ्ट बांस से संबंधित वस्तुएं बनाना, सिल्क एंड कॉटन वीविंग रेशमी और सूती वस्त्र को बुनना, एंड वुड क्राफ्ट और जो लकड़ी की कला होती है, ठीक है, are some major sources of self employment for the people of Assam. तो ये सभी क्या हैं, बहुत बड़े मेजर मानी बहुत बड़े सोर्सेज ऑफ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, निजी व्यवसाय के स्रोत हैं। सोर्सेज कहते हैं साधन या स्रोत हैं, किसके लिए, for the people of Assam, Assam के लोगों के लिए। अर्थात असम के लोग ये सभी कार्य करते हैं, जैसे पॉटरी है, और आपने अभी पढ़ा था टेरिकोटा वर्क है, ज्वेलरी मेकिंग है, इन सभी से अपना क्या करते हैं वो जीविकोपार्जन करते हैं। आगे बढ़ेंगे बेटा, तो इस चित्र में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो असम के लोग इस तरह से नृत्य कला में बहुत निपुण होते हैं और इस नृत्य कला का या इस डांस का भी एक नाम है बिहू डांस। हम इसके बारे में इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो समझेंगे। देखिएगा, हम पढ़ेंगे Assam is also famous for its national parks. Assam जो राज्य है हमारा वो बहुत फेमस है, प्रसिद्ध है फॉर इट्स नेशनल पार्क्स, अपने राष्ट्रीय उद्यानों के लिए। ठीक है, पार्क्स का मतलब बाग बगीचे, उद्यान। A national park is large, a national park is a large area of forest land. राष्ट्रीय जो हमारे उद्यान होते हैं वो क्या होता है, एक लार्ज एरिया, बहुत बड़ा क्षेत्रफल होता है ऑफ फॉरेस्ट लैंड, जो हमारे वन, जिस भूमि पर वन पाए जाते हैं उस वन क्षेत्र कहलाता है, इसे बहुत बड़ा वन क्षेत्र कहलाता है हमारा national park. The government looks after these park, जो गवर्नमेंट है, हमारी सरकार है, वो लुक्स आफ्टर इसकी देखभाल करती है, these parks मानी इन उद्यानों की, इन बाग बगीचों की। तो जो हमारे वन क्षेत्र हैं उनकी देखभाल कौन करता है, गवर्नमेंट करती है, ठीक, सरकार करती है। आगे देखिए बेटा, the Kaziranga national park is a famous wild life sanctuary. तो बेटा काजीरंगा नेशनल पार्क, अब ये एक नेशनल पार्क मैंने आपको अभी बताए थे, तो उसका नेशनल पार्क का एक नाम दिया गया है काजीरंगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पर है, असम स्टेट में है, ठीक है। और काजीरंगा नेशनल पार्क जो है बहुत प्रसिद्ध क्या है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यानी कि पशु पक्षियों के लिए विचरण करने के लिए सेंचुरी कहते हैं, ऐसा स्थान जहाँ पर पशु पक्षी खुलकर भ्रमण कर सकते हो या घूम फिर सकते हो, ठीक है। तो ये कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। Rhinoceros, elephants, leopards and the Indian bison are some of the animals you can see in Kaziranga. तो राइनोसोरस जो होते हैं, राइनोसोरस कहते हैं जो हमारे गैंडे होते हैं, ठीक है, दरियाई घोड़े भी इन्हें कहते हैं। एलिफेंट्स हमारे हाथी होते हैं, लेपर्ड्स हमारे तेंदुए होते हैं, एंड द इंडियन बाइसन और जो हमारे भारतीय जंगली भैंसे होते हैं, ये सभी जानवर are some of the animals, ये कुछ ऐसे जानवर होते हैं जिन्हें आप you can see देख सकते हैं इन काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क में बड़े आसानी से देखने को मिल जाते हैं। You can go in an open jeep, तो आप जा सकते हैं, कैन गो मतलब जा सकते हैं, इन एन ओपन जीप, एक खुली जीप में, एक कार, एक कार में, और ए मिनी बस या किसी मिनी बस में, इनटू द फॉरेस्ट, जंगल में, to see these wild animals, इन जंगली जानवरों को देखने के लिए। तो यदि हम चाहें कि हम राइनोसोरस देखें, एलिफेंट्स देखें, लेपर्ड्स देखें, इंडियन बाइसन देखें, तो हम काजीरंगा के जो हमारे डेंस फॉरेस्ट है उसमें जीप के द्वारा, कार के द्वारा या मिनी बस के द्वारा हम जाकर देख सकते हैं। और देखिए बेटा, if you like you can travel on an elephant's back as well. तो इफ़ यू लाइक, यदि आप पसंद करते हैं, लाइक मानी पसंद करना, तो यदि आप पसंद करते हैं या चाहते हैं, you can travel on an elephant's back, तो आप किसी हाथी की बैक मानी क्या होता है, पीठ पर, उसकी कमर पर, हाथी की कमर पर भी यात्रा कर सकते हैं, एज वेल मानी बहुत अच्छी तरह से। तो वहाँ पर पालतू हमारे हाथी होते हैं जो पर्यटकों को या जो जंगल में भ्रमण करने जाते हैं उन्हें अपनी पीठ पर ले जाते हैं और यात्रा का आनंद दिलाते हैं।
नेक्स्ट पैरा पढ़ेंगे। The people of Assam speak Asamiya और असमीज। तो बेटा ध्यान से देखिएगा, the people of Assam, Assam के जो लोग होते हैं वो स्पीक बोलते हैं असमिया और असमीज। तो असम के लोग जो भी भाषा बोलते हैं, अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, उसके लिए जिस भाषा का प्रयोग करते हैं उनकी उस भाषा का नाम है असमिया या असमीज़ कहते हैं बेटा। ठीक है, जैसे हम अपनी हिंदी भाषा में बातचीत कर रहे हैं और हिंदी प्रयोग करते हैं अपनी वार्तालाप के लिए, तो यहाँ असमिया और असमीज़ बोली जाती है। मुख्य भाषा है ये, ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, Assam is also a land of festivals. तो असम जो राज्य है वो एक क्षेत्र है। फेस्टिवल्स क्या होते हैं बेटा? त्यौहार या पर्व। तो हमारे असम राज्य में अनेक पर्व मनाए जाते हैं। यहाँ बहुत से पर्वों को खुशी के साथ मनाया जाता है। देखिएगा, Bihu is a famous Assamese festival. तो बिहू जो है बेटा, मैंने यहाँ पर भी देखो बिहू डांस में लिखा हुआ है यहाँ पर बिहू डांस। तो Bihu is a famous Assamese festival. Bihu एक यहाँ का असमीज़ मानी असम के लोगों का एक बहुत लोकप्रिय पर्व है। फेस्टिवल मानी त्यौहार है। जैसे हम लोग अपनी होली दिवाली मनाते हैं, ऐसी असम के लोग क्या करते हैं, बिहू नामक पर्व सेलिब्रेट करते हैं। तो इस पर्व पे लोग क्या करते हैं, ये उत्सव जब होता है या पर्व होता है तो लोग आपस में नृत्य करते हुए बिहू डांस करते हैं और बिहू डांस करके उस पर्व का आनंद लेते हैं। ठीक है, आगे देखो बेटा, it is celebrated in the month of April. तो इसको मनाया जाता है अप्रैल के महीने में, मंथ मानी महीना। ठीक है, people from all religions take part in the celebrations. तो जो लोग होते हैं फ्रॉम ऑल रिलीजन्स, रिलीजन्स हमारे विभिन्न तरह के धर्म हैं। ठीक है, भारत में अनेक धर्म पाए जाते हैं और उन सभी धर्मों के जो लोग होते हैं वो take part in the celebrations, वो इन समारोह में या उत्सवों में क्या करते हैं, भाग लेते हैं, शामिल होकर मनाते हैं। द सेलिब्रेशंस गो ऑन, जो हमारी सेलिब्रेशंस मानी उत्सव होते हैं या तैयारियां होती हैं, गो ऑन जारी रहती हैं फॉर द होल मंथ, पूरे महीने। तो बिहू जो हमारा फेस्टिवल है ये दो चार दिनों के लिए नहीं मनाया जाता है, लगभग एक महीने तक इस पर्व को मनाया जाता है। कितनी अच्छी बात है ना। Young man and women wear gold coloured silk dresses. तो यंग मैन, तो जो हमारे युवा पुरुष होते हैं और महिलाएं होती हैं, तो युवा पुरुष और महिलाएं पहनती हैं गोल्ड कलर सिल्क ड्रेसेस। तो गोल्ड कलर कहते हैं सुनहरे रेशमी वस्त्र। जो सुनहरे रेशमी वस्त्र होते हैं, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा आकर्षक लगते हैं, सुंदर लगते हैं, इसलिए सभी स्त्री पुरुष इस तरह के वस्त्र पहनते हैं, परिधान पहनते हैं। And do A special dance called Bihu dance. और क्या करते हैं, डू ए स्पेशल डांस, एक विशेष प्रकार का नृत्य करते हैं कॉल्ड बिहू डांस, जिसे हम क्या कहते हैं, बिहू डांस कहते हैं। तो देखिएगा बच्चों, यहाँ बिहू डांस आया है नहीं, तो बिहू डांस क्या है, Bihu is the is also the name of dance, एक नृत्य का ये नाम भी है। ठीक है, आगे देखिएगा बेटा, बोट रेसेस आर हेल्ड, तो boat races are held, boat जो बोट की रेस होती है, नाव की दौड़ है, ठीक है, are held during Bihu, Bihu के दौरान की जाती हैं। तो बिहू फेस्टिवल पर नाव की दौड़ों का आयोजन किया जाता है। कितनी अच्छी बात है, नाव से रेस लगाते हैं। Many teams take part in these races, अनेक टीमें भाग लेती हैं इन दौड़ में या इन दौड़ों में। And a lot of people watch them, और बहुत से लोग क्या करते हैं, वॉच देम, उनको देखते हैं। फ्रॉम द रिवर बैंक्स, कहाँ से, नदियों के किनारों से। तो नदियों के किनारों पे लोग एकत्रित हो जाते हैं, एक साथ बैठ जाते हैं, और नदियों में क्या होता है, नावों की दौड़ होती है, और नावों की दौड़ में दौड़ तो लगती है और विजेता भी निकाले जाते हैं, परंतु उस दौड़ में सभी लोगों को बहुत आनंद प्राप्त होता है और सभी लोग बहुत आनंदित होकर इस उत्सव का आनंद लेते हैं। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, यही हमारा जो ये लेसन है यहाँ ओवर हो जाता है, समाप्त होता है। देखिएगा, आपने चैप्टर को, अ, पढ़ते हुए ये जाना होगा कि इस चैप्टर में असम स्टेट से संबंधित कितनी अच्छी-अच्छी जानकारियाँ हमें मिली, जैसे कि दिसपुर इज़ द कैपिटल, और यहाँ पर जो एग्रीकल्चर है इज़ द मेन ऑक्यूपेशन, और tea is the main crop grown here, यहाँ पर चाय का मुख्य उत्पादन किया जाता है मुख्य रूप से। और इसके अलावा बहुत सी और जानकारियाँ आपको मिली, Bihu is a famous dance. तो ये, ये चैप्टर हमें असम स्टेट्स के बारे में बहुत सी जानकारी देता है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपने इस चैप्टर के टेक्स्ट की मीनिंग को बहुत ध्यान से समझा होगा, वर्ड टू वर्ड समझा होगा, लाइन बाय लाइन समझा होगा, और फिर से इसको रीड करते हुए समझने का प्रयास करेंगे। पीडीएफ के माध्यम से इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी वर्क है मैं आप तक भेज रहा हूँ, ध्यान से नोट कर लीजिएगा, पढ़कर नोट करिएगा, और मिलेंगे नई वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए wish you all the best, thank you very much, have a nice day.